A very good morning to all. आज 4 जुलाई है और आज अमेरिका का 246वां स्वतंत्रता दिवस मनाया जा रहा है। दुनिया के एक शक्तिशाली देश के स्वतंत्र होने की ये कहानी है। 4 जुलाई 2022 ये 246वां वर्षगांठ है अमेरिकन इंडिपेंडेंस का। बैकग्राउंड ये है कि 1760 और 1770 इसका जो दशक था, उस दौरान अमेरिकी उपनिवेशों ने कराधान यानी टैक्सेशन और सीमा नीति के संबंध में जो ब्रिटिश साम्राज्यवादी नीति था, उसके साथ खुद को तेज़ी से यह महसूस किया कि हम लोग बंधन में बंध गए हैं। ये मूल अमेरिकी लोगों की एक तरह से सोच और समझ थी, क्योंकि अमेरिका में उस समय जो वहाँ उपनिवेश था उस पर ब्रिटेन का शासन था, ब्रिटिश उपनिवेश था जो भी अमेरिकी लैंड थे। तो ये 1760 और 1770 इस दशक के दौरान ये लोगों में बात आ रही है, क्योंकि जिस तरह से टैक्सेशन वहाँ लगाया गया, जो सीमा नीति थी, वो एक्चुअली वहाँ के लोकल लोगों को लगा कि ये हमारे लिए बाधक है। उपनिवेशों में ब्रिटिश अधिकारियों ने अनौपचारिक स्थानीय सरकारों द्वारा अपने अधिकारों को चुनौती दी। हालाँकि कुछ क्षेत्रों में वफादारी की भावना रही। अंत में क्या हुआ कि संयुक्त राज्य अमेरिका की स्थापना हुई, इंडिपेंडेंस डिक्लेयर हुआ 4 जुलाई 1776 को, और उस समय 13 उपनिवेश थे। इन लोगों ने स्वतंत्रता की घोषणा कर दी और लोकतंत्र के आदेश पर उस स्वतंत्रता की नींव रखी गई। तो 4 जुलाई 1776 और 13 उपनिवेशों ने स्वतंत्रता की घोषणा की। अब आज़ादी की घोषणा जो हुई, स्वतंत्रता की घोषणा एक पृष्ठ का दस्तावेज था, लेकिन इसने संविधान और अधिकारों के विधेयक सहित अन्य दस्तावेजों की नींव रखी। इंटरेस्टिंग बात है ये जानना कि तीन मुख्य विचार इसमें शामिल थे और उस समय 1776 की बात है। थ्री इंपॉर्टेंट आइडियाज, तीन मुख्य विचार, सभी पुरुष समान हैं, मतलब सभी लोगों का लाइफ जो है इक्वल है, सभी पुरुषों के कुछ अपरिहार्य अधिकार हैं, नेचुरल राइट्स हैं, जिनमें जीवन, स्वतंत्रता और खुशी की खोज शामिल है। अपने और दूसरों के लिए इन अधिकारों की रक्षा करना लोगों का नागरिक कर्तव्य है। फिर भी देखिए यहाँ पर वर्ड पुरुष है, महिला वर्ड नहीं है, सभी लोग नहीं है, केवल कहा गया सभी पुरुष समान है। अमेरिकी समाज में भी महिलाओं को स्वतंत्रता बाद में मिली है, ये इंपॉर्टेंट बात है।
2 जुलाई 1776 यानी आज़ादी के ठीक दो दिन पहले अमेरिका की कॉन्टिनेंटल कांग्रेस ने ग्रेट ब्रिटेन से स्वतंत्रता के पक्ष में मतदान किया, यानी वोटिंग भी हुई। और दो दिन बाद 4 जुलाई 1776 को अमेरिका की तेरह कॉलोनियों के प्रतिनिधियों ने स्वतंत्रता के घोषणा पत्र को अपनाया और ये हमेशा इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट माना जाता है। इसका नाम है थॉमस जेफरसन। थॉमस जेफरसन द्वारा ये डिक्लेरेशन तैयार किया गया था। एक हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट है थॉमस जेफरसन, जिसको तेरह कॉलोनियों ने एक्सेप्ट किया। और कॉन्टिनेंटल कांग्रेस अमेरिका में तेरह उपनिवेशों के प्रतिनिधियों की एक बैठक थी, एक मीटिंग का कॉन्सेप्ट था जिसमें तेरह उपनिवेशों के प्रतिनिधि भाग लेते थे। और यही कॉन्टिनेंटल कांग्रेस अमेरिकी क्रांतिकारी युद्ध में एकजुट होकर ब्रिटिश शासन का विरोध किया था। अमेरिकी क्रांतिकारी युद्ध इसके पहले थी 1775 से सत्रह जिसे संयुक्त राज्य में अमेरिकी स्वतंत्रता युद्ध या क्रांतिकारी युद्ध भी कहा गया। ग्रेट ब्रिटेन और उसके तेरह उत्तरी अमेरिकी उपनिवेशों के बीच एक तरह से ये सैन्य संघर्ष था, जिससे वे उपनिवेश स्वतंत्र संयुक्त राज्य अमेरिका बने। यह शुरुआती लड़ाई उत्तर अमेरिकी महाद्वीप में हुई थी। इस युद्ध में तेरह उत्तरी अमेरिकी उपनिवेशों का साथ फ्रांस ने दिया, जो ग्रेट ब्रिटेन से सेवन ईयर्स वॉर में हार गए थे। तो ये इंपॉर्टेंट बात है इस चीज़ को समझना। और ये चार जुलाई इसीलिए मनाया जाता है क्योंकि ये इंडिपेंडेंस डे है संयुक्त राज्य अमेरिका का। तो सभी लोगों के लिए अभी आपको बता दें, आज ही का न्यूज है कि अमेरिका में मैक्सिको के बाद सबसे अधिक बसने वाले भारतीय जो हैं लोग हैं, तो भारत का भी डायरेक्ट कनेक्शन है। अमेरिकी समाज में भारतीय लोगों का हिस्सेदारी बढ़ती जा रही है और इसलिए ज़रूरी है। और विश्व का एक शक्तिशाली देश है संयुक्त राज्य अमेरिका, और इसलिए आज आपको बताया गया कि ये जो है दो सौ छियालीसवां स्वतंत्रता दिवस 4 जुलाई 2022 को मनाया जा रहा है। All the best, thank you very much.